हरियाणा विधानसभा चुनाव में सारे एग्जिट पोल नतीजे होते दिख रहे हैं। ध्वस्त बीजेपी ने कांग्रेस का उत्साह किया फीका। हरियाणा में बीजेपी फ़िलहाल सभी एग्जिट पोल के नतीजे ध्वस्त करती नज़र आ रही है। सुबह आठ बजे हरियाणा विधानसभा चुनाव 2024 की वोटों की गिनती शुरू हुई। पहले पोस्टल बैलेट गिने गए और इसमें कांग्रेस के लिए उत्साहजनक रुझान सामने आए। पोस्टल बैलेट की गिनती में कांग्रेस सत्तावन तो बीजेपी पंद्रह सीटों पर आगे थी, लेकिन ईवीएम की वोटों गिनती शुरू होते ही मामला पलटने लगा। सुबह दस बजे तक कांग्रेस को झटका लगता दिख रहा था। सुबह दस बजे तक हरियाणा की सभी नब्बे विधानसभा सीटों के रुझान सामने आ गए। इसमें बीजेपी बहुमत को पार करती हुई पचास सीट पर पहुँच गई, जबकि जो कांग्रेस सुबह तक बीजेपी का सुपड़ा साफ़ करती नज़र आ रही थी, वो तैंतीस सीटों पर चली गई। सुबह दस बजे तक रुझानों के मुताबिक हरियाणा में आम आदमी पार्टी एक भी सीट पर आगे नहीं थी। पिछली बार दस सीट जीतने वाली दुष्यंत चौटाला की जेजेपी भी शून्य पर थी। वहीं आईएनएलडी बीएसपी गठबंधन के दो और पाँच अन्य प्रत्याशी आगे चलते दिख रहे थे। इससे पहले एग्जिट पोल के सभी नतीजों में बताया गया था कि बीजेपी इस बार हरियाणा विधानसभा का चुनाव हारेगी और वहाँ बड़े बहुमत से कांग्रेस की सरकार बनेगी। एग्जिट पोल के नतीजों में कांग्रेस को चौवन से सत्तावन सीट पर जीतते बताया गया था, वहीं बीजेपी को 12 से 15 सीट पर सिमटते दिखाया गया था। हालाँकि अभी वोटों गिनती के कई राउंड बचे हैं और दोपहर तक स्थिति साफ़ होती दिखेगी। बीजेपी के नेता और हरियाणा के सीएम नायब सिंह सैनी लगातार दावा करते रहे हैं कि राज्य में लगातार तीसरी बार पार्टी की सरकार बनेगी। हरियाणा में साल 2014 में बीजेपी ने खुद के दम पर बहुमत हासिल किया था, जबकि 2019 में वो सिर्फ़ 40 सीटें जीत सकी थी। ये बहुमत की संख्या से छह कम थी, जिसके बाद बीजेपी ने जेजेपी के साथ मिलकर हरियाणा में सरकार बनाई। बीते दिनों जेजेपी ने बीजेपी से नाता तोड़ लिया था।